नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। PCS EduCare के modern history सेक्शन में मैं चंद्रवर्धन आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग देखने वाले हैं अंग्रेजों की मैसूर विजय के बारे में, जो कि आधुनिक भारतीय इतिहास का बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और हर एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। हैदर अली और टीपू सुल्तान बहुत फेवरेट टॉपिक हुआ करता है एग्जामिनर्स का। तो आइए, PCS EduCare में आपका स्वागत है और शुरू करते हैं अपना वीडियो। लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको सभी आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन टाइमली मिलता रहे। यदि चैनल पर पहले से मेंबर्स हैं तो जरूर वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट में जरूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। तो आइए शुरू करते हैं अपना वीडियो। अंग्रेजों की मैसूर विजय को समझने के लिए सबसे पहले मैसूर का थोड़ा इतिहास जानना जरूरी है। तो यदि हम देखते हैं 1565 ईस्वी में तालीकोटा के प्रसिद्ध युद्ध में विजयनगर साम्राज्य के पतन के पश्चात उसके अवशेष पर जिन राज्यों का अभ्युदय हुआ उनमें मैसूर भी एक प्रमुख राज्य था। 1612 ईस्वी में वेंकट द्वितीय के समय, जी हाँ नाम याद रखिएगा, वेंकट द्वितीय के समय मैसूर में वाडियार राजवंश की स्थापना हुई, जो विजयनगर साम्राज्य का ही एक भाग था। तो यहाँ पर वाडियार राजवंश की स्थापना होती है। 1704 ईस्वी में मैसूर के राजा चिक्का देवराज, नाम याद जरूर रखिएगा, चिक्का देवराज ने औरंगजेब की अधीनता स्वीकार कर ली थी। 1719 ईस्वी में मराठों को मैसूर से चौथ यानी कि टैक्स वसूलने का अधिकार प्राप्त हो चुका था। इस वंश का यानी कि वाडियार वंश का अंतिम शासक चिक्का कृष्णराज वोडेयार द्वितीय था। ठीक है, यह याद जरूर रखिएगा, नाम याद जरूर रखिएगा। पूछेगा आपसे कि वाडियार वंश का अंतिम शासक कौन था, तो चिक्का कृष्णराज भी याद रख सकते हैं, या फिर पूरा नाम है इसका चिक्का कृष्णराज वोडेयार द्वितीय। ठीक है, जिसका शासनकाल 1734 से लेकर 1766 ईस्वी तक था। इसी के शासनकाल में वास्तविक सत्ता दो मंत्री भाइयों देवराज और नंजराज के हाथों में केंद्रित थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देवराज जो था वह प्रमुख सेनापति था, यानी उसे दालवाई कहा जाता था उस समय, और नंजराज जो था वह राजस्व एवं वित्त नियंत्रक था, जिसे सर्वाधिकारी कहा जाता था। ठीक है, 1749 ईस्वी में नंजराज ने ही हैदर अली को सैनिक यानी कि अपने सेना में भर्ती किया था। ठीक है, एक साधारण पद पर भर्ती किया था, लेकिन ऑफिशियली था ये, आधिकारिक रूप से। ठीक है, 1755 ईस्वी में उसे डिंडीगल के फौजदार पद पर नियुक्त कर दिया गया। क्यों? उसकी योग्यता से प्रभावित होकर के। अब देखते हैं आगे कि सत्रह ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम, जो कि मैसूर की राजधानी हुआ करती थी, वहां पर अस्थिरता उत्पन्न हो गई, राजनीतिक अस्थिरता, क्योंकि मराठों का आक्रमण होने वाला था। ठीक है, हैदर अली ने क्या किया, यहां पर आकर के और सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में राजनीतिक हस्तक्षेप किया और यहां से मराठों के आक्रमण को टाल दिया गया। अब नंजराज और देवराज को राजनीति से संन्यास लेने को उसने बाध्य कर दिया, क्योंकि वह अब राजधानी में अपना अस्तित्व जमाना चाहता था, अपना जो राजनीतिक करियर था उसको बनाना चाहता था, तो इसलिए उसने जो है नंजराज और देवराज को राजनीति से संन्यास लेने को बाध्य कर दिया। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी तक मैसूर राज्य की संपूर्ण शक्तियां हैदर अली के हाथों में आ गई तथा अपनी योग्यता के बल पर वह मैसूर राज्य का स्वामी बन बैठा। जी हाँ दोस्तों, एक साधारण सैनिक कैसे मैसूर राज्य का स्वामी बन बैठा, उसी की कहानी है अंग्रेजों की मैसूर विजय। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हम देखते हैं कि हैदर अली और फिर उसके पुत्र टीपू सुल्तान के नेतृत्व में मैसूर राज्य ने प्रगति की नई ऊंचाइयां हासिल की तथा एक महत्वपूर्ण शक्ति बनकर उभरा। अब आते हैं हम लोग और देखते हैं हैदर अली के बारे में। अब तक हम लोगों ने मैसूर के इतिहास के बारे में देखा, थोड़ा बहुत मैसूर की जानकारी होना जरूरी था, हैदर अली से पहले क्या चल रहा था मैसूर में। अब देखते हैं हम लोग हैदर अली के बारे में, जिसका शासनकाल जो था वो सत्रह सौ साठ ईस्वी से लेकर सत्रह सौ बेरासी ईस्वी तक, यानी कि बाईस साल था। ठीक है, हैदर अली का जन्म सत्रह सौ बाईस ईस्वी में मैसूर के कोलार जिले में, जी हाँ कर्नाटक का कोलार जिला जहां पर सोने की खानें पाई जाती हैं, ठीक है, तो कर्नाटक के कोलार जिले में एक साधारण परिवार में हुआ था। इसके पिता फतेह मोहम्मद मैसूर के एक किले में सैनिक अधिकारी थे, जिनकी मृत्यु सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में एक युद्ध के दौरान हो गई थी। ठीक है, तो यह बचपन में ही इसके पिताजी की मृत्यु हो गई थी। सत्रह सौ उनचास ईस्वी में एक साधारण सैनिक के रूप में नंजराज द्वारा इसे नौकरी पर रखे जाने के पश्चात उसने अपने युद्ध कौशल से नंजराज को इतना प्रभावित कर दिया कि सत्रह सौ पचपन ईस्वी में हैदर अली को डिंडीगुल के किले का फौजदार नियुक्त कर दिया गया। जैसा हम लोग पहले भी देख चुके हैं, फौजदार बनकर इसने अपनी निरक्षरता दूर करने हेतु खांडेराव नामक ब्राह्मण को नियुक्त किया। खांडेराव बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखिएगा। खांडेराव नामक ब्राह्मण को इसने नियुक्त किया। क्या नियुक्त किया? सलाहकार नियुक्त किया। साथ ही अपनी सेना को आधुनिक ढंग से प्रशिक्षित करने हेतु फ्रांसीसी अधिकारियों की नियुक्ति भी की, ताकि जितने भी पाश्चात्य आधुनिक अस्त्र शस्त्र हैं सबको अपनाया जा सके, पाश्चात्य संस्कृति को अपनाया जा सके। फ्रांसीसियों से आधुनिक तकनीक को अपनाकर ही इसने सत्रह सौ पचपन में डिंडीगुल में ही एक आधुनिक शस्त्रागार की भी स्थापना की। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ठीक है। एक तो यहाँ पर खांडेराव इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, और यहाँ पर कि आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना इसने कहाँ की, तो डिंडीगुल में की। कब की, तो सत्रह सौ पचपन ईस्वी में की, ठीक है।
पीटी के लिहाज से यह इंपॉर्टेंट है। सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में मराठों के आक्रमण से श्रीरंगपट्टनम, जो कि राजधानी थी मैसूर की, उसकी सुरक्षा के बाद नंजराज ने हैदर अली को मैसूर का सेनापति नियुक्त कर दिया। इसके बाद खांडेराव के षड्यंत्र और राजमाता की सहायता से हैदर अली ने नंजराज का अंत कर दिया और 1760 ईस्वी में खुद को मैसूर का स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया। तो हैदर अली कब मैसूर का स्वतंत्र शासक बना? 1760 ईस्वी में, याद रखिएगा, ठीक है। और किसका अंत किया इसने? नंजराज का अंत कर दिया। हैदर अली के केंद्रीय शासन में 18 विभाग थे तथा उसके अधिकांश मंत्री हिंदू थे। उसकी सेना में 33,000 घुड़सवार भी थे, ठीक है। इतिहासकारों ने हैदर अली, टीपू सुल्तान को मतलब हिंदू, हिंदुओं का संरक्षक या फिर हिंदुओं का समर्थक मतलब बताने की भरपूर चेष्टा की है। तो उसी आधार पर यह किताब वाले लिखते हैं कि हैदर अली ने मैसूर स्थित चामुंडेश्वरी मंदिर में दान दिया तथा उसने अपने तांबे तथा सोने के सिक्कों पर शिव, पार्वती एवं विष्णु की मूर्तियां अंकित करवाई, ठीक है। तो यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। परीक्षा में पूछा जाता है तो पढ़ना ही होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, वैसे भी हमें राजनीति से क्या मतलब, हमें तो पढ़ाई करनी है। सत्रह ईस्वी में वेदनूर पर अधिकार कर हैदर ने उसका नाम बदलकर हैदर नगर कर दिया। हैदर ने मालाबार के नायकों का दमन किया, पॉलीगरों को अपने अधीन किया, साथ ही सुंडा, सीरी और गुटी को भी अपने राज्य में मिलाया, ठीक है। तो कि कहां कहां इसने अधिकार किया था यह जरूर याद रखिएगा। परंतु सवानूर के दक्षिणी भाग में हलीबली के मैदान में वह मराठों से हार गया। फलस्वरूप सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में उसे मराठों से संधि करनी पड़ी। तो पहली बार कहां मराठों से हारा यह जरूर याद रखिएगा, हलीबली के मैदान में सवानूर के दक्षिण में, ठीक है। आगे देखते हैं प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में। अब अंग्रेजों के साथ मैसूर का टकराव कैसे हुआ वह देखते हैं। सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी के बीच में प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। डेट बराबर पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखिएगा, मिलाने के लिए भी पूछा जाता है और डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है। बंगाल में अपनी सुगम सफलता के पश्चात, जैसा हम लोगों ने देखा था पिछले वीडियो में कि बंगाल पर अंग्रेजों ने किस प्रकार से विजय प्राप्त की थी, तो बंगाल में अपनी सफलता के बाद अंग्रेज अपनी सैन्य शक्ति के बल पर आसपास के क्षेत्रों में भी साम्राज्य विस्तार को प्रवृत्त हुए। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी वाणिज्यिक हितों की पूर्ति के लिए प्रत्यक्ष हस्तक्षेप की नीति का अनुसरण किया। जब हम लोग देखेंगे अंग्रेज गवर्नरों के बारे में और वायसरायों के बारे में, तब हम लोग इस नीति की चर्चा बहुत डिटेल में करेंगे, ठीक है। हैदर अली फ्रांसीसियों से निकटता के कारण अंग्रेजों के लिए खतरा था। अंग्रेजों ने सत्रह सौ छियासठ सड़सठ ईस्वी में हैदराबाद के निजाम से संधि कर ली। संघर्ष का एक प्रमुख कारण मद्रास राज्य और कर्नाटक के बीच मैसूर को लेकर सीमा विवाद भी था। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब भी आपसे आंग्ल मैसूर युद्ध का कारण पूछा जाए तो यह पॉइंट देना नहीं भूलिएगा, ठीक है। सत्रह ईस्वी में हैदर मराठों के आक्रमण का सामना कर रहा था, जिसका लाभ उठाकर अंग्रेजों ने निजाम, जो कि हैदराबाद का निजाम था, उससे तथा मराठों के साथ मिलकर एक त्रिगुट का निर्माण कर लिया, ठीक है, और उसके खिलाफ षड्यंत्र रचने लगे हैदर अली के खिलाफ। परंतु हैदर ने मराठों को 35 लाख रुपए का लालच देकर और महफूज खां की सहायता से निजाम से भी संधि कर ली। मतलब अंग्रेजों ने त्रिगुट तो बनाया था, लेकिन हैदर अली बहुत ज्यादा चालाक था। उसने क्या किया, मराठों को भी तोड़ दिया 35 लाख रुपए देकर, और अपना एक मित्र था उसका महफूज खां, उसकी सहायता से निजाम से भी उसने संधि कर लिया। तो अंग्रेज अकेले रह गए। अब हैदर ने अंग्रेजों के मित्र राज्य कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया तथा अंग्रेजों ने हैदर अली एवं निजाम को संगम तथा तिरुवन्नमलई नामक स्थानों पर पराजित कर दिया। ठीक है, हैदर अली ने क्या किया, निजाम को संगम यानी कि चांगमा घाट, संगम या फिर चांगमा घाट कहते हैं इसको, तिरुवन्नमलई यानी कि त्रिनोमाली कहते हैं। ठीक है, ये दोनों जो है ना दो किताबों से लिया गया है, इसलिए दो नाम है। ठीक है, तो ये दोनों संभवतः एक ही जगह के दो नाम हो सकते हैं या फिर अलग-अलग भी हो सकते हैं, इसके बारे में जानकारी नहीं है। ठीक है, लेकिन दो प्रमुख किताबों से, एक है आपका राजीव अहिर की किताब, ठीक है, स्पेक्ट्रम की, और एक किताब है आपका एस के पांडे का। तो दोनों में अलग-अलग नाम दिया है, इसलिए मैंने दोनों नाम यहाँ पर लिख दिया। ठीक है, तो इन स्थानों पर पराजित कर दिया अंग्रेजों ने हैदर अली एवं निजाम को तो पराजित कर दिया। ठीक है, अब देखते हैं अवसरवादी निजाम ने पाला बदलकर सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में अंग्रेजों से संधि कर ली। अब एक ओर बंबई से कर्नल वुड ने तो दूसरी ओर मद्रास से स्मिथ ने मैसूर पर आक्रमण कर दिया। अब देखिए सबसे पहले क्या हुआ, अंग्रेजों ने आ, मतलब त्रिगुट बना लिया निजाम और मराठों के साथ, लेकिन हैदर अली भी चालाक था, उसने क्या किया, त्रिगुट को तोड़ दिया, अंग्रेजों से मराठों को भी हटा दिया और उसको भी, निजाम को भी हटा दिया। लेकिन बाद में हैदराबाद का निजाम जो है वो बार बार पाला बदल रहा था, कभी इस तरफ आता था कभी उस तरफ आता था। तो निजाम ने पाला बदल लिया और सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में अंग्रेजों से संधि कर लिया। अब मैसूर पर जो है दोनों तरफ से आक्रमण किया गया। ठीक है, बंबई से कर्नल वुड का आक्रमण हुआ तो मद्रास से स्मिथ ने मैसूर पर आक्रमण कर दिया। सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी के अंत में हैदर ने मंगलोर पर अपना अधिकार जमा लिया और सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी आते आते उसने अंग्रेजों को मद्रास तक खदेड़ दिया। तो उसने अपनी सैन्य कुशलता और अपनी सेना का परिचय दिया। अस्तित्व का संकट देखते हुए अंग्रेजों ने हैदर अली की शर्तों पर उससे मद्रास की संधि कर ली। अब यहां पर शर्तें किसके फेवर में थी, तो हैदर अली के फेवर में थी, यह याद रखिएगा। अब शर्तें क्या थी वो देख लेते हैं।
सबसे पहले मद्रास की संधि जो हुई थी वह सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी, यह इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके अलावा यह भी याद रखिएगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था, तो मद्रास की संधि से समाप्त हुआ था। यहाँ पर बराबर क्वेश्चन पूछा जाता है, जो रेलवे के एग्जाम है, एसएससी के एग्जाम है या फिर BPSC वगैरह के जो पीसीएस के पीटी एग्जाम है, उसमें बराबर ये सब पूछा जाता है, ठीक है, कि कौन सा युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था, उसको मिलान करने के लिए भी पूछा जाता है और, और आपका डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जाता है। यह संधि हैदर अली के पक्ष में एक प्रतिरक्षात्मक संधि थी, जिसके तहत अंग्रेजों ने अन्य शक्तियों से मैसूर की रक्षा का वचन दिया था, और चूंकि रक्षा का वचन दिया था इसीलिए इसको प्रतिरक्षात्मक संधि कहा जा रहा है, ठीक है। दोनों पक्षों ने एक दूसरे के विजित क्षेत्र, मतलब एक दूसरे के जो भी जीते हुए क्षेत्र थे उसको वापस लौटा दिए तथा एक दूसरे के जो भी सैनिक कैद किए थे उनकी भी अदला बदली कर ली। मतलब अंग्रेजों ने हैदर अली के सैनिकों को लौटा दिया और हैदर अली ने अंग्रेजों के सैनिकों को लौटा दिया। दक्कन में स्थित भारतीय शक्तियों में हैदर अली प्रथम व्यक्ति था जिसने अंग्रेजों को पराजित किया था। यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अंग्रेजों की अजेयता पर यहां से प्रश्न चिन्ह लग गया, मतलब कि उनका जो विजय रथ एकदम धराधर भागा जा रहा था उस पर जो है हैदर अली ने ब्रेक लगा दिया और इससे अंग्रेजों की प्रतिष्ठा को गहरा धक्का भी लगा। लेकिन अंग्रेज कहां चुप बैठने वाले थे। सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी की संधि मात्र एक युद्ध विराम संधि बनकर साबित हुई और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध भी हुआ, ठीक है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब से कब तक हुआ था यह याद रखिएगा, 1780 से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी तक, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बराबर पूछा जाता है, ठीक। तो आगे देखते हैं, 1771 ईस्वी में जब मराठों ने मैसूर पर आक्रमण किया तो अंग्रेजों ने मद्रास की संधि का उल्लंघन करते हुए हैदर की कोई मदद नहीं की थी, जबकि हम लोगों ने पढ़ा कि प्रतिरक्षात्मक संधि थी, प्रथम जो संधि थी मद्रास की संधि, लेकिन उसका उल्लंघन किया अंग्रेजों ने। अब उल्लंघन करने पर भैया जो हैदर अली था वो तो क्रोधित होना ही था। उधर निजाम ने क्या किया कि अंग्रेजों के धोखे, मतलब कि अंग्रेजों ने उसको धोखा दे दिया, पाला तो इसने बदल लिया था लेकिन अंग्रेजों ने इसको भी धोखा दे दिया। वादा किया था कि गुंटूर के बालाघाट क्षेत्रों की दीवानी के बदले सात लाख रुपया देंगे, लेकिन उन्होंने दिया नहीं अंग्रेजों ने, ठीक है। तो इससे जो है निजाम जो था वो नाराज था और मराठे जो थे वो वारेन हेस्टिंग्स की हस्तक्षेप नीति से परेशान थे। अब हस्तक्षेप की नीति क्या थी, जब हम लोग वारेन हेस्टिंग्स के बारे में पढ़ेंगे तो यह जरूर देखेंगे, ठीक है। अतः हैदर ने निजाम एवं मराठों के साथ मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध त्रिगुट बना लिया। अब क्या किया, हैदर अली ने त्रिगुट बना लिया मराठों के साथ और निजाम के साथ मिलकर, लेकिन आगे देखिएगा ये भी त्रिगुट टूटेगा। भारत से बाहर, अब भारत से बाहर क्या हो रहा था इसका भी यहां पर असर पड़ रहा था। फ्रांस, स्पेन, हॉलैंड और विरोधी अमेरिकन उपनिवेश भी जो है यूरोप में इंग्लैंड के खिलाफ मिल गए थे। इसी समय British governor general Warren Hastings ने फ्रांसीसी बंदरगाह माहे पर आक्रमण कर दिया जो हैदर अली के राज्य में स्थित था। यहां पर कंडीशन देखिए, क्या-क्या कंडीशन हो रहा है। सबसे पहले क्या हुआ कि अंग्रेजों ने मराठों के विरुद्ध हैदर अली की मदद नहीं की थी। सबसे पहला कारण यह हो गया। दूसरा यह हो गया कि आपका निजाम और मराठे दोनों अंग्रेजों से परेशान थे, तो इस कारण से तीनों ने मिलकर त्रिगुट बना लिया। हैदर अली, मराठे और निजाम तीनों ने मिलकर त्रिगुट बना लिया। उधर क्या हो रहा था यूरोप में, यूरोप में फ्रांस, स्पेन, हॉलैंड और विरोधी अमेरिकन उपनिवेश जो थे वो इंग्लैंड के खिलाफ हो गए थे, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन हुआ। उसके बाद चौथा कंडीशन क्या हुआ कि इसी समय आपका तत्कालीन कारण इसको कह सकते हैं, ठीक है, आपका द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था, तो इसी समय British governor general Warren Hastings ने फ्रांसीसी बंदरगाह माहे पर आक्रमण कर दिया। आपने पढ़ा होगा माहे, कराईकल इत्यादि के बारे में हमने बताया है आपको जब यूरोपीय कंपनियों का भारत आगमन नामक चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे, तो यदि वो चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो जरूर जाकर के पढ़ लीजिए, ठीक है। तो माहे पर आक्रमण कर दिया वारेन हेस्टिंग्स ने, और यह कहाँ स्थित था, तो हैदर अली के राज्य में स्थित था। अब माहे से क्या होता था कि हैदर अली के सैनिकों की आवश्यक जो रसद थी, हथियार वगैरह था, खाना पीना था, उसकी आपूर्ति बंद हो गई। इससे क्रुद्ध होकर हैदर अली ने जुलाई 1780 ईस्वी में कर्नाटक के अर्काट पर आक्रमण कर दिया और इसी के साथ द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत हो गई, ठीक है। हैदर ने अंग्रेज जनरल वेली को बुरी तरह परास्त किया तथा अक्टूबर 1780 ईस्वी में अर्काट पर अधिकार कर लिया। और यह युद्ध कौन सा था, अरंदी का युद्ध था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। और अंग्रेज अधिकारी जो थे वो बेली थे, याद रखिएगा। शर्मनाक हार की कगार पर पहुंच चुके अंग्रेजों ने फिर कूटनीतिक चाल चली और वारेन हेस्टिंग्स ने निजाम को गुंटूर देकर के पुनः अपने में मिला लिया। मतलब कि निजाम को फिर, फिर जो है लालच दे दिया और निजाम जो है जाकर के अंग्रेज से मिल गया। साथ ही अंग्रेजों ने सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में मराठों से सालबाई की संधि कर ली। जब हम लोग मराठों के बारे में पढ़ेंगे तो यह देखेंगे कि सालबाई की संधि क्या थी, ठीक है। अब वारेन हेस्टिंग्स ने सर आयर कूट के नेतृत्व में फिर से सेना भेज दी, जिसने पोर्टानोवो, पोलीलूर तथा सोलिंगलूर आदि के युद्ध में हैदर अली को कई बार पराजित कर दिया। यहाँ पर तीनों चूंकि मिल चुके थे तो यहाँ पर दिक्कत हो गया हैदर अली के लिए, परंतु हैदर अली ने अपना उत्साह नहीं खोया और सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में एक बार फिर आयर कूट को हरा दिया। इसी दौरान सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में घायल होने से हैदर अली की मृत्यु हो गई। टीपू सुल्तान जो कि उसका पुत्र था, उसने आगे युद्ध जारी रखा, लेकिन न अंग्रेज युद्ध को जारी रख पाने की स्थिति में थे और न ही टीपू सुल्तान जो था वह अंग्रेजों को करारी शिकस्त दे सकता था। अब ऐसे में दोनों पक्षों ने सोचा कि बेकार मतलब का युद्ध लड़ रहे हैं, कोई नतीजा निकलने वाला है नहीं और खर्चा तो हो ही रहा है युद्ध में, है ना। तो इसलिए दोनों ने आपस में बैठ करके और फिर मंगलोर की संधि कर ली। तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध मैंगलोर की संधि के साथ उसका अंत हुआ। यह जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आइए देखते हैं मैंगलोर की संधि क्या थी। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में यह संधि हुई थी। यह संधि अंग्रेजों की तरफ से लॉर्ड मैकार्टनी और टीपू सुल्तान के बीच में मार्च सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट याद जरूर रखिएगा।
इस संधि के द्वारा दोनों पक्षों ने एक दूसरे के जीते हुए प्रदेश लौटा दिए <clears throat> तथा बंदियों को मुक्त कर दिया। जैसा पिछली बार हुआ था वैसा ही इस बार भी हुआ। अंग्रेजों के साथ इस पृथक यानी कि अलग संधि के माध्यम से टीपू सुल्तान ने मराठों की सर्वोच्चता को चुनौती दी, जो उनकी महत्वपूर्ण कूटनीतिक सफलता थी। मतलब पहले जो थे मराठे मैसूर से ज्यादा प्रभुत्वशाली हुआ करते थे, शक्तिशाली हुआ करते थे, लेकिन अब मराठे मिले हुए तो थे अंग्रेजों से, लेकिन टीपू सुल्तान ने क्या किया, मराठों से संधि नहीं की, अंग्रेजों से अलग से संधि कर ली। ठीक है, तो इससे मराठों की जो प्रतिष्ठा थी उस पर आंच तो जरूर आई। वारेन हेस्टिंग्स ने संधि की शर्तों को बिल्कुल भी पसंद नहीं किया तथा झल्लाते हुए बोला, यह लॉर्ड मैकार्टनी कैसा आदमी है, मैं अभी भी विश्वास करता हूं कि यह संधि, इस संधि के बावजूद वह कर्नाटक को खो देगा। ठीक है, तो यह जो था वारेन हेस्टिंग्स जो था वह बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था। और क्या बोला था, यह कथन जो है थोड़ा सा याद रखिएगा, यदि आपसे मेंस में पूछा जाता है मैसूर के बारे में या फिर आपका युद्ध के बारे में, आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में, तो उसमें यह पॉइंट सब लिख देने से आंसर जो है ना थोड़ा खूबसूरत बन जाता है और नंबर अधिक मिलता है। ठीक है, टीपू सुल्तान के बारे में अब हम लोग देखेंगे। सत्रह सौ बेरासी ईस्वी से सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक इसका शासनकाल था। ठीक है, यह जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसका पुत्र टीपू मैसूर का शासक बना। थॉमस मुनरो ने टीपू के लिए कहा था कि टीपू नई रीति चलाने वाली अशांत आत्मा है। ठीक है, नई रीति चलाने वाली अशांत आत्मा क्यों कहा था, इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे कि टीपू सुल्तान ने क्या-क्या नई व्यवस्था की थी, क्या-क्या नई रीतियां चलाई थी। ठीक है, टीपू ने <clears throat> टीपू ने सत्रह सौ सतासी ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की। ठीक है, अपने नाम के सिक्के चलाए तथा वर्षों एवं महीनों के हिंदू नामों की जगह अरबी नामों का प्रयोग किया। तो यह सब नए काम उसने किए। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। बादशाह की उपाधि धारण की, कब की, सत्रह सौ सतासी ईस्वी में, अपने नाम से सिक्के चलाए, वर्षों एवं महीनों के हिंदू नाम जो थे उनकी जगह अरबी नामों का इस्तेमाल किया, प्रयोग किया। टीपू ने आधुनिक कैलेंडर जारी किया, सिक्का ढलाई की नवीन तकनीक अपनाई, मतलब कि नया तकनीक, आधुनिक तकनीक अपनाया, माप तौल के आधुनिक पैमाने भी इसने अपनाए। तो ये ये सब जो है नई रीति लेकर के आया था, इसी कारण से वो कहा गया था। ठीक है, जो ऊपर कथन हम लोगों ने देखा। टीपू ने श्रीरंगपट्टनम में फ्रांसीसी सैनिकों के आग्रह पर जैकोबिन क्लब की स्थापना की और उसका सदस्य भी बना। ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति के स्वरूप जो फलस्वरूप जो है जैकोबिन क्लब की स्थापना जगह जगह पर की गई थी। ठीक है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे वर्ल्ड हिस्ट्री में, आपका जैकोबिन क्लब के बारे में भी, फ्रांसीसी क्रांति के बारे में भी देखेंगे, ठीक है। वह स्वयं क्लब का सदस्य बना तथा खुद को नागरिक टीपू कहने लगा था, ठीक है, यह भी याद रखिएगा। श्रीरंगपट्टनम में टीपू सुल्तान ने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया, यह भी बहुत बार पूछा जा चुका है, फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर्स का, तो याद रखिएगा। टीपू ने अरब, अफगानिस्तान, फ्रांस, तुर्की, कुस्तुनतुनिया एवं मॉरिशस आदि में अपने दूत भेजकर अच्छे रिश्ते उनसे बनाए, उनका समर्थन हासिल किया। उसने अपने दरबार में हिंदुओं को भी उच्च स्थान पर नियुक्त किया। पुरनिया एवं कृष्ण राव उनके दो प्रमुख हिंदू मंत्री थे। यदि याद रखना चाहें तो इसको याद रख सकते हैं नाम दोनों, ठीक है। यदि टीपू सुल्तान के, देखिए टीपू सुल्तान के बारे में राजनीति अक्सर गर्म रहती है, बराबर चर्चा में रहता है, खास करके टीपू सुल्तान का जब जयंती आता है या फिर जो है वो मरने का दिन आता है तो उस समय जो है बहुत ज़्यादा सियासत इसमें होती है। तो इसके बारे में क्वेश्चन यदि पूछा जाता है तो मतलब बहुत अच्छे से धर्मनिरपेक्ष तरीके से लिखना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाएगा। और वहाँ पर जो है आप ये पॉइंट जरूर लिख सकते हैं, प्रमुख हिंदू मंत्री कौन-कौन थे, उनका नाम, ठीक है। अपनी सेवा में टीपू ने फ्रांसीसी जल सेना के लेफ्टिनेंट रिपो को नियुक्त किया ताकि अपनी जल सेना को सुदृढ़ कर सके, ठीक है। तो यहाँ पर लेफ्टिनेंट रिपो को नियुक्त किया था, याद रखिएगा। 1791 में मराठा आक्रमण से श्रृंगेरी मंदिर का कुछ भाग टूट जाने पर उसने मंदिर के पुनर्निर्माण हेतु दान दिया। उसने श्रीरंगपट्टनम दुर्ग में स्थित मंदिरों श्रीरंगनाथ नरसिंह एवं गंगाधारेश्वर मंदिर की पूजा में कभी हस्तक्षेप नहीं किया, ठीक है। तो यह भी जो है धर्मनिरपेक्ष पॉइंट यदि लिखना हो टीपू सुल्तान के बारे में तो यह भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको यह भी समझना चाहिए था, यह भी समझना चाहिए, दूसरा पक्ष भी समझना चाहिए कि आखिर टीपू सुल्तान को हिंदू विरोधी क्यों बताया जाता है, ठीक है। खास करके जो दक्षिणपंथी दल है उनके द्वारा टीपू सुल्तान को बताया जाता है हिंदू विरोधी, तो क्यों बताया जाता है वो भी आपको समझना जरूरी है, तभी आपका जो उत्तर है वह पूर्णतया न्यूट्रल होगा, ठीक है। तो देख लेते हैं हिंदू विरोधी टीपू सुल्तान के बारे में। टीपू की मृत्यु के समय उसके विशाल साम्राज्य में मात्र दो ही मंदिर बचे थे, वो भी उसने संभवतः अपना भविष्य बताने वाले दो ब्राह्मणों के लिए छोड़ रखा था। 1790 ईस्वी से पहले उसके राज्य में सभी हिंदू मंदिरों को समूचा धन सभी मंदिरों का लूटा जा चुका था, ठीक है। यह कथन है, यह किताब लिखा है बी लेविस राइस ने, जो कि प्रसिद्ध ब्रिटिश एपिग्राफिस्ट थे और डायरेक्टर ऑफ आर्कियोलॉजी थे, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट में। उन्होंने ऐसा लिखा है, ये हूबहू कथन उन्होंने अंग्रेजी में लिखा है, उसी का हिंदी ट्रांसलेशन मैंने यहाँ पे किया है, ठीक है। तो ये इससे साबित होता है कि वो जो था हिंदू मंदिरों को तोड़ने वाला था, उनको लूटने वाला था, ठीक है। इसके अलावा और भी देखते हैं, यहाँ पे सारे संदर्भ मैंने दिए हैं तो आपको लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। कत्लेआम और हिंदुओं में मतलब उसने सरेआम कत्लेआम किए हिंदुओं के और हिंदुओं में तथा ईसाइयों के धर्म परिवर्तन तथा महिलाओं के बलात्कार के अलावा कत्लेआम किया। हिंदुओं में ईसाइयों के धर्म, हिंदुओं और यहाँ पर और होना चाहिए, हिंदुओं और ईसाइयों के धर्म परिवर्तन तथा महिलाओं के बलात्कार के अलावा टीपू ने सत्रह सौ तिरासी से नवासी के बीच कुर्ग और मालाबार में हिंदू मंदिरों एवं मूर्तियों का भी विनाश किया। यह लिखा है लाहौर स्टाफ कॉलेज पब्लिकेशन में, ठीक है, मतलब कि tipu सुल्तान पर जो लाहौर स्टाफ कॉलेज का पब्लिकेशन है, प्रकाशन है, उसमें यह लिखा गया है, ठीक है। यह सब मैंने इंटरनेट से लिया है, ठीक है, तो यह भी आप लिख सकते हैं। इसके अलावा देखते हैं उन मंदिरों की लगभग संपूर्ण सूची दी गई है इनकी किताब में। विलियम लोगन्स, विलियम लोगन के मालाबार मैनुअल नामक किताब में उन मंदिरों की लगभग संपूर्ण सूची दी गई है जिन्हें tipu सुल्तान ने बर्बाद किया था या फिर लूटा था। टीपू ने लगभग 8000 हिंदू मंदिरों को बर्बाद किया था, कहाँ? दक्षिण भारत में, ठीक है। Mysore gazetteer by Lewis Rice, Lewis Rice ने जो मैसूर गैजेटियर लिखा है उसमें ऐसा लिखा गया है और इसे कंफर्म भी किया गया है किसके द्वारा? कर्नल आर डी पलोस्कर, पलसोकर के द्वारा, ठीक है। तो इन्होंने इसको कंफर्म किया और यह जो है लिखा गया है लेविस राइस के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं तो इतिहासकार केट ब्रिटल बैंक के अनुसार, इतिहासकार केट ब्रिटल बैंक के अनुसार टीपू ने कुर्ग में कोरवा और मैंगलोर में कैथोलिक क्रिश्चियंस पर अत्याचार कर अपनी विस्तारवादी सैन्य नीति के तहत उसने किया था, ठीक है। मतलब इन लोगों पर बहुत ज्यादा कुर्ग में कोरवा और मैंगलोर में कैथोलिक क्रिश्चियंस पर, कैथोलिक जो ईसाई थे उन पर अत्याचार किया था और यह उसने अपनी विस्तारवादी सैन्य रणनीति के तहत किया था। 1780 से नवास निन्यानवे ईस्वी तक, 1780 से निन्यानवे ईस्वी तक टीपू अंग्रेजों से लड़ता रहा और कुर्ग तथा मैंगलोर से अंग्रेजों को मिल रही सहायता के कारण उसने यह हिंसात्मक कार्यवाही की थी, ऐसा द हिंदू में लिखा गया है, ठीक है। द हिंदू जानते हैं वामपंथी अखबार है, तो उसने ऐसा लिखा था tipu सुल्तान के बचाव में। यह आर्टिकल जो है था 2 दिसंबर 2016 को प्रकाशित हुआ था, ठीक है। तो यह कुछ पॉइंट्स है जो कि tipu सुल्तान के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देते हैं, तो आप tipu सुल्तान से जुड़े हुए प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं निष्कर्ष, इसके बारे में निष्कर्ष क्या लिख सकते हैं। तो उपरोक्त तथ्यों से ज्ञात होता है कि टीपू ने किस प्रकार हिंदू मंदिरों को तोड़ा, लूटा और बर्बाद किया। इसके अलावा भी अनेक स्रोत हैं जो टीपू को एक क्रूर शासक बताते हैं। हालांकि इतिहास की सामान्य किताबों, टीवी धारावाहिकों एवं अन्य पत्र पत्रिकाओं तथा अमर चित्र कथाओं ने टीपू को हमेशा एक देशभक्त नायक के रूप में ही दर्शाया है।
टीपू को लेकर अक्सर राजनीतिक बाजार भी गर्म होता रहता है, जहां दक्षिणपंथी दल उसे हिंदू विरोधी बताते हैं तो वामपंथी एवं अन्य विरोधी दल देशभक्त बताते हैं। अतः जरूरी है कि इस विषय पर शोध कर सच्चाई जनता के समक्ष उपलब्ध कराई जाए और इतिहास की पुस्तकों में यदि कोई संशोधन जरूरी हो तो वो जरूर किया जाए। ठीक है, अब आगे आते हैं और देख लेते हैं तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में, जो कि 1790 से बानवे ईस्वी तक लड़ा गया था। मंगलोर की संधि के बारे में हम लोगों ने देखा, यह जो था वह एक खोखली विराम संधि साबित हुई थी, क्योंकि टीपू जैसा शासक संधि की शर्तों से संतुष्ट नहीं रह सकता था। अंग्रेज और टीपू दोनों का उद्देश्य दक्कन की राजनीति पर अपना प्रभुत्व जमाना था। इस समय 1786 ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल बनकर आया। उसने निजाम को टीपू से जीते क्षेत्र देने का लालच देकर अपनी ओर कर लिया, साथ ही मराठों के साथ मिलकर त्रिगुट बना लिया। अंग्रेजों ने फिर से त्रिगुट बना लिया, ठीक है, लालच देकर के बार बार जो है त्रिगुट बना ले लिया करते थे अंग्रेज, ठीक है। उधर टीपू ने भी फ्रांस तथा कुस्तुनतुनिया का समर्थन प्राप्त करने हेतु वहां दूत भेजे सत्रह सौ सतासी ईस्वी में। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हम देखते हैं कि टीपू ने त्रावणकोर पर आक्रमण कर दिया, जहां का शासक अंग्रेजों का मित्र था। अब अंग्रेज बौखला गए। 1790 ईस्वी में कॉर्नवालिस ने स्वयं सेना की बागडोर संभालते हुए और वेल्लूर तथा बेंगलोर पर अधिकार करते हुए श्रीरंगपट्टनम की ओर आगे बढ़ चला, परंतु वर्षा के कारण वह अभियान छोड़कर मैंगलोर वापस आ गया। वर्षा ऋतु आ गई थी और आगे बढ़ना संभव नहीं था, तो फिर से मैंगलोर वापस आ गया। लेकिन सत्रह सौ इक्यानवे की गर्मियों में टीपू ने कोयम्बटूर पर अधिकार करते हुए फिर से युद्ध की शुरुआत कर दी, परंतु इस बार कॉर्नवालिस की सहायता के लिए अन्य अंग्रेज अधिकारी, जिसमें मीडो था, स्टुअर्ट था, मैक्सवेल था और हंटर था, ये सब मिलकर के आ गए और उनकी सैन्य क्षमता के आगे टीपू को घुटने टेकने पड़े। कॉर्नवालिस, निजाम तथा मराठों ने श्रीरंगपट्टनम में ही टीपू को घेर लिया, अतः उसे श्रीरंगपट्टनम की अपमानजनक संधि करने के लिए विवश होना पड़ा। श्रीरंगपट्टनम की संधि देख लेते हैं। सत्रह सौ बानवे ईस्वी में यह संधि हुई थी। इस संधि के तहत टीपू को अपने राज्य का लगभग आधा भाग अंग्रेजों के तथा उनके साथियों को देना पड़ा। इसके अंतर्गत अंग्रेजों को बारह मंडल, डिंडीगुल तथा मालाबार मिल गया। मराठों को तुंगभद्रा नदी के उत्तर का भाग और निजाम को पेन्नार तथा कृष्णा नदी के बीच का भाग मिला। यदि डिटेल में लिखना चाहें आंग्ल मैसूर के युद्ध के बारे में तो यह जरूर लिख सकते हैं मेंस में, ठीक है। टीपू को युद्ध क्षतिपूर्ति हेतु तीन करोड़ रुपए देने थे, परंतु तुरंत राशि न देने पर टीपू के दो पुत्र बंधक के रूप में कॉर्नवालिस के पास रखे गए, ठीक है। मतलब पैसा नहीं दिया तो एक तरह से जमानत राशि के रूप में जो है उनके दोनों पुत्र को रख लिया गया। इस संधि के विषय में कॉर्नवालिस ने यह भी कहा कि हमने अपने शत्रु को प्रभावशाली रूप से पंगु बना दिया तथा साथियों को भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया। मतलब जो शक्ति साथी थे इसके मराठे और निजाम, उनको भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया और अपना जो शत्रु था टीपू सुल्तान उसको तो पंगु बना ही दिया था, ठीक है। अब देख लेते हैं चतुर्थ और अंतिम आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में, जो कि 1799 ईस्वी में लड़ी गई थी। 1799 ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली गवर्नर जनरल बनकर भारत आया। उस समय पूरा यूरोप नेपोलियन के भय से आक्रांत था, जिसकी छाया भारत पर भी अंग्रेजों पर पड़ी। अतः वेलेजली भारत में किसी भी शक्ति को स्वतंत्र नहीं छोड़ना चाहता था और इसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु उसने सहायक संधि का मार्ग अपनाया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सहायक संधि किसने शुरुआत की थी? तो लॉर्ड वेलेजली ने शुरू की थी, ठीक है। और इसके बारे में हम लोग जब भी जब पढ़ेंगे वेलेजली के बारे में, भारत के गवर्नर जनरल, वायसराय इत्यादि के बारे में पढ़ेंगे तब जरूर पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट ही चैप्टर होने वाला है, बस मराठा इसके बाद बचा है और थोड़ा सा सिख बचा है। 1799 ईस्वी में वेलेजली ने टीपू के पास सहायक संधि का प्रस्ताव भेजा, जिसे टीपू ने अस्वीकार कर दिया। इसके अलावा उसने भारत में फ्रांसीसी कंपनी के साथ साथ नेपोलियन से भी पत्र व्यवहार किया था टीपू सुल्तान ने। टीपू ने अरब, कुस्तुनतुनिया, अफगानिस्तान एवं मॉरिशस के शासकों से भी पत्र व्यवहार करके समर्थन मांगा था। उसने अपनी सेना को पुनर्गठित किया तथा फ्रांसीसी पद्धति पर प्रशिक्षित भी किया। किसने? टीपू सुल्तान ने। टीपू सुल्तान के जैकोबिन क्लब का सदस्य बनने तथा स्वतंत्रता का वृक्ष लगाने से वेलेजली को उसके विरुद्ध षड्यंत्र रचने का अवसर मिल गया। अब वेलेजली ने टीपू पर मराठों, निजाम तथा फ्रांसीसियों से मिलकर साजिश करने का आरोप लगाते हुए युद्ध आरंभ कर दिया। मैसूर पर पूर्व से जनरल हैरिस तथा पश्चिम से जनरल स्टुअर्ट ने आक्रमण किया, ठीक है। तो यह कहानी जरूर समझिए, ठीक है, किसने किसने कहां कहां से आक्रमण किया। स्टुअर्ट ने सदासीर के युद्ध स्टुअर्ट ने सदासीर के युद्ध तथा हैरिस ने मालवाली मलावली के युद्ध में टीपू को पराजित कर दिया। इसके बाद अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम को घेर लिया। तो कहां पर किसने टीपू सुल्तान को पराजित किया, यह याद रखिएगा, अगर डिटेल में पूछा जाता है तो जरूर पूछ सकता है, ठीक है। सात मई चार मई 1799 ईस्वी को अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अधिकार कर लिया तथा टीपू दुर्ग की रक्षा करते हुए मारा गया, ठीक है। तो यह याद रखिएगा, चार मई 1799 ईस्वी। अब देख लेते हैं टीपू सुल्तान के बाद मैसूर का क्या हुआ। तो टीपी टीपू की मृत्यु के बाद उसके परिवार को पेंशन देकर वेल्लोर भेज दिया गया तथा मैसूर को अंग्रेजों एवं निजाम ने आपस में बांट लिया। अंग्रेजों को कोयम्बटूर, कनारा तथा श्रीरंगपट्टनम के कुछ भाग मिले और निजाम को गूटी, गुर्रमकुंडा तथा चीतल दुर्ग के कुछ भाग प्राप्त हुए। मैसूर के राज्य को वाडियार वंश के एक दो वर्षीय बालक कृष्णराज को राजा बनाकर अंग्रेजों ने अपने संरक्षण में ले लिया। मतलब दो वर्ष का एक जो छोटा सा बालक था कृष्णराज, उसको जो है मैसूर का तथाकथित राजा बना दिया, मतलब नाम मात्र का राजा बना दिया और अंग्रेजों ने मैसूर को अपने संरक्षण में ले लिया। मैसूर पर सहायक संधि की शर्तें थोप दी गई।
चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध की सफलता के बाद वेलेजली ने कहा था कि अब पूरब का राज्य हमारे कदमों में है। ठीक है, तो यह भी कथन जो है, तीन चार कथन मैंने लिखे हैं, वो जरूर आप लिख सकते हैं यदि मेंस में आपसे पूछा जाता है तो। यहाँ पर अंग्रेजों का मैसूर विजय नामक अध्याय समाप्त होता है। इति श्री देवाखंडे सप्तमो अध्याय समाप्तः। ठीक है, तो चलिए, यदि वीडियो पसंद आया हो तो जरूर से जरूर लाइक कर दीजिए, ठीक है, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन का दबा दीजिए, इस तरह की घंटी होगी उसको जरूर दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके अलावा यदि बता दूं, यदि आप ये नोट्स लेना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine five two five three six zero two eight three पर, ठीक है, nine five two five three six zero two eight three पर, और इसी नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं यदि आपको हमारे प्रोग्राम से जुड़ना है। BPSC का प्रोग्राम हमारा 21 तारीख से स्टार्ट हुआ है, दो दिन मात्र हुए हैं, उसमें भी नोट्स दिए जा रहे हैं। जीएस और करंट अफेयर्स के नोट्स आपको दिए जाएंगे, नौ महीने का कोर्स होगा और पूरा BPSC का तैयारी ऑप्शनल के अलावा कराया जाएगा। ठीक है, उसके बारे में डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, अपने कोने में, और डिटेल देखिए और जरूर से जरूर जुड़िए यदि जुड़ना चाहते हैं। और ये जीएस का नोट्स यदि लेना चाहते हैं तो जरूर से जरूर मैसेज कीजिए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को लंबा ना करते हुए अब आपसे लेते हैं विदा। जय हिंद, वंदे मातरम।